Devbhoomi Insider की टीम आज आप पहुँची है एक ऐसे कलाकार के पास जिसको किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। जी हम बात कर रहे हैं kavita kaushik की, जिनको आप चंद्रमुखी चौटाला के नाम से भी जानते हैं काफ़ी लोग। आज, आज उनसे हम कुछ करके खास बातचीत करेंगे। मैम, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे, फिलोसफी की पढ़ाई आपने करी और फिलोसफी की पढ़ाई करते करते आप एक्टिंग के फील्ड में चले गई, तो कैसा रहा सफ़र फिलोसफी की पढ़ाई से एक्टिंग के सफ़र में जाने तक का?
आई थिंक बहुत ही मुझे लाभ हुआ कि मैंने फ़िलॉसफी की पढ़ाई की थी, क्योंकि एक्टिंग एक ऐसा करियर है कि बहुत उतार चढ़ाव आते हैं और अब तो एक ऐसा दौर है कि बिल्कुल डिजिटल का ज़माना है, कोई प्राइवेसी रही नहीं है और इन टर्म्स ऑफ इतना ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ हमको अप्रिसिएशन और क्रिटिसिज्म दोनों uh, हम फेस करते हैं। सो ऐसे में बहुत ज़रूरी होता है कि थोड़ा फिलोसॉफिकल दिमाग हो।
मैम, कुटुंब सीरियल से आपने अपनी करियर की शुरुआत करी थी, उसके बाद कहानी घर घर की, फिर एफआईआर, तो कैसा रहा कुटुंब सीरियल से अब तक का आपका सफ़र?
I am very lucky. मेरी जर्नी आई थिंक उस टाइम स्टार्ट हुई when television was going through a boom. Ekta Kapoor ji के you know banner से बहुत सारे सीरियल्स बन रहे थे, बहुत लोगों को काम मिल रहा था, नया टैलेंट uh, आ रहा था and there was space for a lot of uh, young faces, new faces. So I think I was very lucky that I came in at that time. Kutumb and henceforth जो बालाजी के मैंने सीरियल्स किए उसमें I played, you know, the bad, the rich bitch, the bad girl, which was a lot of fun. और नेगेटिव uh, रोल्स के लिए फिर उस टाइम पे अवार्ड्स भी मिले, you know, ऐसे ग्लैमरस रोल्स करती है, नेगेटिव रोल्स करती है, कॉमेडी कर पाएगी। And then F I R happened and then जब वो हुआ तो पहले का नेगेटिव रोल्स वगैरह सब सब भूल गए।
मैम, आपसे जानना चाहेंगे, जो जिस तरह से आपने बात करी, विलन का रोल आपको करना उसमें पसंद था, उसके बाद आपने एकदम से एफआईआर किया और एकदम से आपको चंद्रमुखी चौटाला के नाम से जानने लग गए सब लोग। घर घर में एक जो आप पहुँची वो चंद्रमुखी चौटाला के नाम से आपको काफ़ी जानने लगा, तो कितना मुश्किल होता है एक, एक सीरियस किरदार से, एक विलन के किरदार से एक कॉमेडी के किरदार में ढल जाना?
I think कलाकार के लिए तो ये एक मज़ेदार एक्सपीरियंस है। अपनी कला से प्यार है, अगर आपको मज़ा आता है उस चीज़ में जो आप करते हैं, अगर आपको अलग-अलग किरदार बन जाने में मज़ा आता है कि you know कभी मैं ये बन जाऊँ कभी वो, सो I think वो अपने आप में ना एक इट्स, मुझे उस चीज़ में मज़ा आता है।
मैम, इस बार बिग बॉस के घर में भी गई हैं आप, अ, कैसा रहा आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस? क्योंकि लोगों ने बिग बॉस के घर में भी आपको काफ़ी पसंद किया, काफ़ी सारे लोगों का आपको सपोर्ट मिला, प्यार मिला, तो किस तरह का एक अलग अनुभव था सीरियल, सीरियल से बिग बॉस के घर में जाना?
Crazy experience of my life. एक तो मैंने कभी पहले सोचा नहीं था कि मैं करूँगी और जब मैंने किया it was totally not for me. I I really thank the people जिन्होंने you know मुझे सपोर्ट किया एंड दे अंडरस्टूड कि मैं रियल हूँ और ये सब जो हो रहा है वो मेरे लिए ना बहुत लाइक अजीब है और मैं इतनी कैलकुलेटिव नहीं हूँ कि मैं सोच समझ के बोलूँ और गेम खेलूँ। मैं अगर इरिटेट होती हूँ तो कुछ भी निकलता है मुँह से you know गुस्से में एंड then बाद में मैं बोलती हूँ फॉरगेट it you know भूल जाओ, आगे बढ़ो, इट वाज नथिंग. लेकिन उसी बात को लेके रोज़ करना रोज़ करना, दैट वाज नॉट मी. उसमें मुझे एक्चुअली इतना मज़ा नहीं आया।
उत्तराखंड में आपका आना लगा रहता है, आप लगातार उत्तराखंड आती हैं हर साल। तो ऐसे में इस समय आपने कुंभ में भी स्नान किया है और आज शिव मंदिर में भी आपने शिव मंदिर में दर्शन किए टपकेश्वर जाके, तो कैसा लगता है उत्तराखंड आपको, आपको हर साल आके?
एक्चुअली मेरे पिताजी, हमारी फैमिली में ना मेरे पिताजी शिव भक्त थे और वो कांवड़ लाते थे। At the age of seventy also वो पैदल जाके दिल्ली से हरिद्वार कांवड़ लेके आए हैं और उन्होंने जल चढ़ाया शिवरात्रि पे। हमारी शादी भी त्रियुगी नारायण में हुई थी, जो विष्णु जी का मंदिर है जहाँ शिव पार्वती जी का विवाह हुआ था। So you know that's also special. तो इस बार अ, मौका मिला कि मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में कुंभ का पहला स्नान करने का मौका मिला और तो बस फिर हमने कहा गंगा स्नान कुंभ का पहला <laughs> और क्या चाहिए। तो हम गए, इतना आनंद आया, बर्फीला ठंडा पानी था, इतना ठंडा कि मतलब हालत ख़राब हो गई थी इन दोनों लड़कों की। और इनके मैं अगर आपको वीडियो दिखाऊं तो ये बिल्कुल रोए दे रहे हैं पानी के अंदर, लेकिन मुझे बड़ा मज़ा आया, खूब डुबकियाँ मारी हमने और बहुत अच्छा था।
मैम, उत्तराखंड की बात करूं, देश की बात करूं, दुनिया की बात करूं, सब जगह से आपको काफ़ी प्यार मिलता है। अ, लोग इंतज़ार करते हैं कि आपका अगला प्रोजेक्ट क्या होगा, अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या होगा। तो ऐसे में दर्शकों को बताना चाहेंगे कि आपके आने वाले समय में आप किस सीरीज़ में, किसी शो में या किसी मूवी में आपको देख सकते हैं?
एक्चुअली इस बात का मेरे पास फ़िलहाल कोई जवाब नहीं है, क्योंकि एक तो जब तक बिग बॉस ऑन एयर है मैं कोई और चीज़ कर नहीं सकती हूँ बाय कॉन्ट्रैक्ट, तो इसलिए हम लोग थोड़ा घूमने निकल आए हैं, हम रोड ट्रिप पे हैं कि जब तक वो ख़त्म होता है उसके बाद हम आ, कुछ कर कर सकते हैं नया, तब तक you know I I can't sign anything.
तो अभी आप दर्शकों को हम एक सीन दिखाएंगे जो अभी यहाँ पे क्रिएट होने वाला है। मैम ने अभी अभी कुछ सोचा है अपने साथ कुछ करने के लिए।
मैडम, मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है।
थारे किस में क्या आया है मारे रहते?
मैडम, आइडिया तो आप ही का है, दिमाग मेरा है।
यही चीज़ थी मैम से हमने kavita kaushik जी जी हमसे बातें करी, हमने उनसे काफ़ी कुछ जाना। उत्तराखंड हमेशा आती रहती है, इस बार कुंभ का स्नान भी उन्होंने किया जो कि, और उन्होंने ये भी कहा है कि आने वाले समय में भी वो ज़रूर उत्तराखंड आती रहेंगी। कैमरामैन सलमान कुरैशी के साथ मैं नितिन सिंह, Devbhoomi Insider के लिए।